नमस्ते दोस्तों, आज हम बनाना सीखेंगे पोहे का बहुत ही टेस्टी नाश्ता। तो इसे बनाने के लिए मैंने लिए हैं एक कटोरी पोहा, जिसको कि जो है हम सबसे पहले पानी से अच्छे से धो लेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स क्या करेंगे, इसके अंदर जो है हम एक कप पानी डाल करके जो है इसे ढक करके हम पाँच मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे, जिससे कि जो हमारे पोहा है थोड़ी सी फूल जाए। तो ये देखिए पाँच मिनट के बाद जो है हमने ढक्कन हटा करके देख लिया, इसके अंदर जो है पानी थोड़ा सा अभी है। तो अब क्या करेंगे, हम अपने हाथों की सहायता से जो है अच्छे से निचोड़ करके जो है इसे हम अच्छे से निकाल लेंगे और जो भी एक्स्ट्रा पानी होगा उसे हम हटा देंगे। तो ये देखिए हमने हटा लिया है। अब क्या करेंगे, पाँच मिनट तक और जो है इसे हम ऐसे ही ढक करके छोड़ देंगे। तो ये देखिए हमारे जो पोहा है कितने अच्छे से फूल गए हैं। अब क्या करेंगे, इसके अंदर जो है हम एक उबला हुआ आलू जो है कद्दूकस करके डालेंगे। आप चाहे तो तोड़ करके भी डाल सकते हैं और अच्छे से जो है इसके साथ हम मिला लेंगे, मैश करेंगे अच्छे से, जिससे कि ये अच्छे से जो इसकी बाइंडिंग है ना, जो पोहे का जो टूट जाए अच्छे से और इस आलू के साथ अच्छे से मिल जाए। तो ये देखिए कितने अच्छे से मिल गया है। अब क्या करेंगे, कुछ सब्जियाँ डालेंगे, जैसे कि एक जो है प्याज डालेंगे, एक गाजर, आधा शिमला मिर्च, दो हरी मिर्च जो है छोटे-छोटे टुकड़ों में काट करके जो है इसके अंदर हम डाल देंगे। फ्रेंड बहुत सिंपल सी रेसिपी है और बेस बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है, बच्चों को तो बहुत ही ज़्यादा पसंद आती है। एक बार जो है इस तरीके से बना के देखिए, आपको भी बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। अब क्या करेंगे, थोड़ी सी जो है हरी धनिया पत्ती डाल देंगे। अब जो है धनिया पत्ती जो अगर ज़्यादा डालेंगे तो जो इसका टेस्ट है बहुत ही ज़्यादा अच्छा आएगा। दो चम्मच जो है इसके अंदर हम बेसन डाल देंगे, इसकी बाइंडिंग के लिए और टेस्ट भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा आएगा। आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच जो है चिली फ्लेक्स डाल देंगे। अगर आपके पास नहीं है तो लाल मिर्च पाउडर डाल दीजिए। आधा चम्मच गरम मसाला और स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। आधा चम्मच जो है हम जीरा पाउडर भी डालेंगे और आधा डालेंगे हम नींबू का रस। इससे क्या होगा, जो हमारा नाश्ता है बहुत ही ज़्यादा चटपटा बनेगा। तो एक बार इस तरीके से बना के देखिए, सबको पसंद आएगा बहुत ही ज़्यादा। अब क्या करेंगे, हम इसको अच्छे से मिला लेंगे बिना पानी डाले। इसमें पानी का इस्तेमाल हम बिल्कुल भी नहीं करेंगे, नहीं तो जो हमारा जो ये घोल है, जो भी हमारा जो नाश्ता है वो बिल्कुल पानी पानी सा हो जाएगा और वो अच्छे से बन नहीं पाएगा। तो ये देखिए कितने अच्छे से बन गया है। अब क्या करेंगे, हम अपने हाथों में थोड़ा सा तेल लगा लेंगे, जिससे कि हमारे हाथों में ये चिपके नहीं और अच्छे से बन जाए। आपको जो भी शेप पसंद हो आप वैसा बनाइए। मैं जो है इसे टिक्की की तरह बना रही हूँ। देखिए इसे गोल गोल करके चपटा कर देंगे और साइड से जो है चिकना कर देंगे बिल्कुल। तो ये देखिए कितने अच्छे से बन गया है, कितना अच्छा लग रहा है देखने में, कलरफुल बिल्कुल। आप चाहे तो गोल भी बना सकते हैं। बच्चों को जो शेप्स होते हैं ना बहुत ही ज़्यादा पसंद होते हैं, अलग-अलग तरीके से, जो कि बच्चों को बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करते हैं खाने के प्रति। आप चाहे तो इस तरीके से लंबे में भी इसे बना सकते हैं। तो एक बार जो है आप बना के देखिए, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। तो ये देखिए हमने सबको तैयार कर लिया है। अब क्या करेंगे, हम गैस ऑन करेंगे। गैस के ऊपर जो है कढ़ाई या पैन रखेंगे, इसमें तेल डालेंगे। तेल जब अच्छे से गर्म हो जाएगा तब जो है हम अपने नाश्ता को डालेंगे एक एक करके। जितना हो सके आप उतना ही डालिए। अब जो है क्या करेंगे हम, गैस का फ्लेम जो है बिल्कुल मीडियम कर देंगे, या आप चाहे तो लो पे भी इसे पका सकते हैं अगर आपको कुछ और भी काम करना हो। अब जो है हम इसे अच्छे से जो है सिकने देंगे, उसके बाद ही जो है इसे हम पलटेंगे। नहीं तो आप इस टाइम पे पलटेंगे तो क्या होगा, ये टूटने लगेंगे थोड़ा सा। तो थोड़ा सा हम वेट करेंगे, उसके बाद ही जो है इसे हम पलट लेंगे। फ्रेंड्स ये देखिए अब हो गया है। अब जो है इसे हम पलट लेंगे। ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है कलर देखने में। सबको ऐसे ही हम पलट लेंगे और दूसरे साइड से भी ऐसे ही जो है इसको हम सेक लेंगे। फ्रेंड्स आपको कैसी लग रही है मेरी रेसिपी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। ये देखिए, thanks for watching.